चलिए दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे मैथ्स। मैथ्स में Simplification सरलीकरण किस प्रकार से आ, हम लोग जो है कि we Bodmas का जो है कि प्रयोग करके किसी भी क्वेश्चन को हम लोग जो है कि आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, इसके बारे में आज हम लोग सीखेंगे। V BODMAS, V for vernacular bar, B for bracket, O for of, D for division, M for multiplication, A for addition, S for subtraction. तो इसमें जो है कि जो हमारा we Bodmas का जो है कि ऑर्डर दे रखे हैं, इस प्रकार इन्हें जो है कि फॉलो करके हम किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो जैसा कि वी, ये हमारा वेनोकुलम बार है, इसका साइन इस प्रकार से होता है। ब्रैकेट, ब्रैकेट जो है कि हमारे तीन प्रकार के होते हैं। ब्रैकेट हमारे तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें जो है कि हमारा जो है कि स्मॉल ब्रैकेट होता है, मझला ब्रैकेट होता है, बड़ा ब्रैकेट होता है। अब इन ब्रैकेट जो है कि सबसे पहले हम लोग जो है कि स्मॉल ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर मझले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, उसके बाद जो है कि बड़े ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। तो बी, इसके बाद ब्रैकेट के बाद आता है O, O for of. Of का मतलब मल्टीप्लाई होता है, ऑफ का मतलब जो है क्वेश्चन में मल्टीप्लाई होता है। लेकिन जब, जब कभी भी ऑफ और मल्टीप्लाई केशन दोनों जो है कि दिया रहेगा तो हम सबसे पहले जो है कि ऑफ करेंगे। ऑफ करने के बाद डी फॉर डिवीजन, डिवीजन करेंगे। डिवीजन के बाद multiplication, A for addition, S for subtraction. इस प्रकार से हम लोग जो है कि we Bodmas का जो है कि प्रयोग करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो जैसा कि पहला क्वेश्चन दे रखा है seven divide fourteen divide fifteen divide three. तो इस प्रकार से देख रहे हैं तीन चार जो है कि हमें जो है कि डिवाइड दे रखे हैं। तो इस, इस क्वेश्चन को हम लोग क्या करते हैं, जब ढेर सारे डिवाइड दे रहते हैं तो रूल होता है लेफ्ट टू राइट सॉल्व करते हैं, लेफ्ट टू राइट सॉल्व करेंगे। तो इसमें जो है कि सेवन, सबसे पहले सेवन है, सेवन में क्या कर देते हैं फोर्टीन से डिवाइड करेंगे, फिर डिवाइड है ये डिवाइड फिफ्टीन, फिर थ्री डिवाइड है, ये हो जाएंगे थ्री। इस प्रकार से इन्हें जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारा जो है कि सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा one upon two multiply fifteen multiply three है। इनका मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन टू या थर्टी, थर्टी थ्री या नाइन्टी, नाइन्टी हो जाएंगे। तो इस प्रकार से जब जो है कि दो तीन, तीन चार जो है कि हमें जो है कि डिवाइड एक साथ दिए रहेंगे तो हम जो है कि लेफ्ट टू राइट करेंगे, लेफ्ट से राइट सॉल्व करेंगे। अब हम लोग जो है कि अगले क्वेश्चन में चलते हैं, जो कि क्वेश्चन दे रखा है।
Seventy two divide nine of one by three plus two by three multiply one सही वन अपॉन टू। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते समय हमें सबसे पहले जो है कि ऑफ को सॉल्व करना पड़ेगा। ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो हम नाइन में वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री आ जाएंगे, थ्री, फिर इसके बाद प्लस टू बाई थ्री। ये हमारा मिक्स फॉर्म है। मिक्स फॉर्म को जब हम लोग जो है कि इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करते हैं तो टू वन जो टू वन, थ्री बाई टू हो जाएगा। अब हम इन्हें सॉल्व करेंगे। अब इसके बाद जो है कि डिवाइड है, प्लस है, मल्टीप्लाई है, तो हम इसके बाद ऑफ सॉल्व हो गया। ऑफ के बाद आता है डी, बोर्ड में जो है कि डी आता है, डी फॉर डिवीजन। तो इसके बाद हमें डिवीजन को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे 72 में 3 से डिवाइड करेंगे 24 हो जाएंगे, प्लस अब यहाँ पे मल्टीप्लाई देख रहे हैं 3 3 से कैंसिल हो जाएंगे और 2 2 से कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पे 1 हो जाएंगे। 24 प्लस 1, 24 प्लस 1 को ऐड करेंगे 25, ऊपर के क्वेश्चन के आंसर हो जाएंगे 25। अब हम लोग ये है कि अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है 222 माइनस वन बाई थ्री ऑफ मंझले ब्रैकेट में 42 प्लस 56 माइनस 8 प्लस 9। तो जैसा कि हमें जो है कि बताया था वेनोकुलम बार जो है कि इस प्रकार से हमारा वेनोकुलम बार है, तो हम इन्हें सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले वेनोकुलम बार को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो 222 माइनस में one by three of 42 plus 56, 8 plus 9 करेंगे 17 हो जाएंगे, मंझला ब्रैकेट बड़ा ब्रैकेट, 222 माइनस वन बाई थ्री ऑफ, इन्हें हम लोग सॉल्व करेंगे, इस छोटे ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे 42, ये हमारा जो है कि 39 हो जाएगा। इन्हें 56 में से जो है कि 17 माइनस करेंगे तो 39 हो जाएगा। अब यहाँ पे ऑफ लगा है, ब्रैकेट और ब्रैकेट और इनके बीच में ऑफ लगा है, इन्हें प्लस कर देंगे। 222 है माइनस ऑफ, ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, 42 और जो है कि 39 को प्लस करेंगे तो 9 9 2 11, 1 कैरी किया, 4 4 3 7 1 8। अब हम इन्हें सॉल्व करेंगे, 222, 81 अपान थ्री करेंगे 27 आएंगे। 222 में से हम लोग जो है कि 27 को माइनस करेंगे 195 हो जाएंगे। तो इस प्रकार से हम जो है कि वेनोकुलम बार को सॉल्व करेंगे, इसके बाद ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, स्मॉल ब्रैकेट, मझला ब्रैकेट, फिर बड़ा ब्रैकेट, फिर उसके बाद जो है कि डिवीजन, डिवीजन मल्टीप्लाइकेशन ऐड वगैरह जो है कि सॉल्व करेंगे।
अब हम लोग जो है कि अगला क्वेश्चन चलते हैं जिसमें दिया है 54 divide by 3 multiply 16 divide by 2 के होल अपान में दे रखे हैं 180 divide by 5 multiply 6 divide by 3। तो इन्हें हम सॉल्व करते हैं। तो इसमें जो है कि मल्टीप्लाई और जो है कि डिवाइड दिया है, तो सबसे पहले हम लोग जो है कि डिवाइड कर देंगे। 54 में 3 से डिवाइड करेंगे 18 हो जाएंगे, मल्टीप्लाई 16 में 16 में 2 से डिवाइड करेंगे 8 हो जाएंगे, 180 में 5 से डिवाइड करेंगे 36 और 3 में 6 में 3 से डिवाइड करेंगे 2 हो जाएंगे। अब जो है कि 18 वन जा 18 टू जा, ऊपर 8 है, 8 वन जा 8 टू टू जा 4, 4, 8 अपॉन 4 करेंगे 2 हो जाएगा। अब हम लोग अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है x माइनस बड़े ब्रैकेट में y माइनस मंझले ब्रैकेट में z minus small bracket x minus y minus z के ऊपर वेनोकुलम बार लगा है, फिर ब्रैकेट्स बंद है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करते समय हमें जो है कि सबसे पहले वेनोकुलम बार को सॉल्व करना है। तो x y z x, जब हम वेनोकुलम y माइनस जेड हम सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, तो यानी कि इन्हें जो है कि ये हमारे जो है कि अनलाइक टर्म है, तो हम लोग जो है कि इसे क्या करेंगे, अब यहाँ पे माइनस वाई है तो माइनस वाई, अब ए माइनस और यहाँ पे प्लस हो जाएगा, प्लस जेड हो जाएगा, क्योंकि वेनोकुलम बार जो है कि एक जो है कि ब्रैकेट लगाएंगे, माइनस है तो माइनस, जब ब्रैकेट ओपन होगा तो प्लस हो जाएगा। अब यहाँ सॉल्व करेंगे x minus y minus small bracket मझले ब्रैकेट में है जेड। अब जो है कि इस स्मॉल ब्रैकेट को हटाकर ब्रैकेट ओपन करेंगे, माइनस साइन दिया है तो अंदर के साइन जो है कि बदल जाएंगे, x माइनस माइनस वाई जो है कि प्लस वाई हो जाएगा और जेड जो है कि माइनस में चले जाएंगे। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं जेड प्लस है और जेड माइनस है, कट जाएंगे। इसके बाद एक्स माइनस, अब बड़े ब्रैकेट में माइनस, मझले ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो माइनस एक्स जो है कि प्लस हो जाएगा, प्लस एक्स और जो है कि माइनस प्लस माइनस वाई हो जाएंगे। अब हम यहाँ पे जो है कि y प्लस है और y माइनस है तो कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब जो है कि x minus plus minus x, और इस प्रकार से जो है कि x प्लस है और x माइनस है, तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर जो है कि जीरो होगा। अब हम लोग जो है कि अगले क्वेश्चन में चलते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन दे रखा है।
ट्वेंटी फाइव माइनस बड़े ब्रैकेट में फोर्टी डिवाइड एट, मझले ब्रैकेट में eight, small bracket six minus six minus one, small bracket बंद, मझला ब्रैकेट बंद, बड़ा ब्रैकेट बंद। तो हमें इन्हें सॉल्व करना है। तो हमें सबसे पहले वेनोकुलम बार को सॉल्व करना है सिक्स माइनस वन, यानी कि अगर हमें क्वेश्चन इस प्रकार से दे दिया जाए माइनस सिक्स माइनस वन कर, करना है तो माइनस सेवन हो जाएगा। अगर हमें क्वेश्चन केवल इस प्रकार से दिया हो, वेनोकुलम बार लगा दिया हो, तो हम क्या करेंगे, सिक्स माइनस वन करेंगे तो जो है कि माइनस फाइव, इसे सॉल्व करने पे माइनस फाइव आएगा। तो हम इन्हें सॉल्व करते हैं। तो वेनोकुलम बार का ये मतलब होता है, इन्हें हम सॉल्व करेंगे तो twenty five minus forty divide है मझले ब्रैकेट में एट, सिक्स माइनस ये जो है कि सिक्स माइनस वन करेंगे फाइव हो जाएगा, तो यहाँ पे सिक्स माइनस फाइव हो जाएगा। Twenty five minus forty divide by six minus five करेंगे वन हो जाएगा, एट वन जा एट हो, एट हो जाएगा, तो यहाँ पे eight, twenty five minus forty, forty में एट से डिवाइड करेंगे फाइव हो जाएगा। अब ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव करेंगे ट्वेंटी, तो ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ट्वेंटी। अब हमें जो है कि एक लास्ट क्वेश्चन है जिसमें दे रखे हैं वन प्लस टू डिवाइड मझले ब्रैकेट में one plus two divide one plus one by three. तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते समय सबसे पहले हमें जो है कि वेनोकुलम बार नहीं दे रखे हैं, तो हमें ब्रैकेट्स को सॉल्व करना है। ब्रैकेट्स हमें जो है कि स्मॉल ब्रैकेट को पहले सॉल्व करेंगे। वन प्लस टू डिवाइड मझला bracket one plus two divide, इन्हें हम लोग सॉल्व करेंगे तो जो है कि फोर अपान थ्री हो जाएंगे। अब one plus two divide one, अब इनका रेसिप्रोकल हो जाएगा, पीछे वाले का रेसिप्रोकल हो जाता है तो ये ऊपर चले जाएंगे और ये नीचे चले जाएंगे, थ्री ऊपर चला जाएगा, फोर नीचे चला आएगा। अब इन्हें सॉल्व करेंगे तो वन टू, तो यहाँ पे जो है कि one plus two divide by one plus three by two. अब हम इन्हें सॉल्व करेंगे वन प्लस टू डिवाइड ये जो है कि हो जाएंगे five by five by two हो जाएंगे। अब डिवाइड है, डिवाइड में जो है कि रेसिप्रोकल हो जाता है, पीछे का मल्टीप्लाई में चेंज होकर रेसिप्रोकल हो जाएंगे, तो one plus four by five, यानी इन्हें हम लोग लिख सकते हैं फाइव सही फोर अपान फाइव। तो इस क्वेश्चन का जो है कि आंसर जो है कि फाइव सही फोर अपान फाइव होगा।